नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी की तारीख पे तारीख से नाराज छात्रों का विरोध प्रदर्शन। जेएसएससी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के खिलाफ झारखंड के छात्रों का गुस्सा सातवें आसमान पर था। बड़ी संख्या में छात्र शुक्रवार को रांची के नामकुम स्थित जेएसएससी ऑफिस के बाहर प्रदर्शन करने पहुंचे। इस दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजाम थे। जेएसएससी की कार्यशैली से नाराज छात्रों ने जेएसएससी हाय हाय के नारे लगाए। पूरे राज्य से बड़ी संख्या में छात्र विरोध प्रदर्शन करने पहुंचे थे। इस दौरान एक छात्र ने आत्मदाह करने का प्रयास किया, हालांकि पुलिस ने तत्काल उसे हिरासत में ले लिया। आक्रोशित छात्रों का आरोप था कि जेएसएससी की नाकामी के कारण आठ साल बाद भी एक परीक्षा का आयोजन नहीं हो पा रहा। झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 पिछले आठ वर्षों से आयोजित हो रही है, लेकिन बार बार परीक्षा स्थगित कर नई तारीखों की घोषणा कर दी जा रही है। अब नई तारीख इक्कीस व अट्ठाईस जनवरी घोषित की गई है। छात्रों की माने तो ये परीक्षा भी आयोजित नहीं हो सकती, क्योंकि दूसरी परीक्षा के कारण इसे भी टालना पड़ेगा। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले जेएसएससी कार्यालय का घेराव किया गया। इसमें छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो और मनोज यादव भी शामिल थे। झारखंड कैबिनेट की बैठक में तेईस प्रस्ताव को मंजूरी। हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन में हुई कैबिनेट की बैठक में तेईस प्रस्ताव पर चर्चा के बाद सहमति प्रदान की गई। बैठक में जो महत्वपूर्ण प्रस्ताव पारित हुए उसमें बोकारो में छह अरब अट्ठासी करोड़ उनचास लाख बयालीस हजार दो सौ रुपए की लागत से पाँच सौ बेडेड मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल बनाने का प्रस्ताव शामिल है। इसके अलावा राज्य में झारखंड राज्य उद्योग प्रोत्साहन नीति 2021 में आंशिक संशोधन के प्रस्ताव को कैबिनेट से मंजूरी दी गई। अब इसके तहत एससी एसटी को पाँच प्रतिशत अनुदान अतिरिक्त होगा। झारखंड पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अधिनियम में संशोधन की स्वीकृति भी दी गई है। वहीं सावित्रीबाई फुले योजना में दो बेटियों तक की लाभ मिलने की कैंपिंग समाप्त कर माता की सभी पुत्रियों को योजना का लाभ मिलेगा। वहीं विधानसभा में हुई अनियमितता नियुक्ति मामले में विक्रमादित्य कमेटी की रिपोर्ट की जटिलता दूर करने के लिए बनी जस्टिस एसजे मुखोपाध्याय की रिपोर्ट विधानसभा सचिवालय को समर्पित करने के प्रस्ताव पर सहमति मिली है। कड़ी सुरक्षा के बीच झारखंड विधानसभा का शीत सत्र शुरू। झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुक्रवार को कड़ी सुरक्षा के बीच शुरू हुआ। सदन लगभग एक घंटे तक चला और श्रद्धांजलि के बाद सोमवार सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने सदन को बताया है कि सत्र के पांच कार्य दिवस में 2023-24 वित्तीय वर्ष के लिए दूसरा अनुपूरक बजट सोमवार को पेश किया जाएगा। वहीं राज्य विधेयकों के लिए दो दिन आवंटित किए गए हैं। स्पीकर ने सत्ता व विपक्ष के सदस्यों से राज्य हित में सदन का सुचारू संचालन सुनिश्चित कराने का आग्रह किया। उन्होंने भाजपा नेता अमर बाउरी को नेता प्रतिपक्ष व विधायक जयप्रकाश भाई पटेल को विपक्ष का सचेतक बनाने पर बधाई दी है।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान विधेयक से हो सकता है संविधान का उल्लंघन। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने शुक्रवार को सदन को सूचित किया कि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता संबंधी विधेयक को पुनर्विचार के लौटा दिया है। स्पीकर ने राजभवन सचिवालय से प्राप्त संदेश को पढ़कर सुनाया। संदेश में राज्यपाल ने उल्लेख किया है कि भारत के अटॉर्नी जनरल की कानूनी और संवैधानिक राय के अनुसार विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जा रहा है। इसमें कहा गया है कि विधेयक की धारा छः ए संविधान के अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद सोलह दो का उल्लंघन कर सकती है और इस कारण अमान्य हो सकती है। संदेश में कहा गया है कि वर्तमान विधेयक के माध्यम से राज्य सरकार के तहत वर्ग तीन और वर्ग चार के पदों पर नियुक्तियाँ केवल स्थानीय व्यक्तियों के लिए आरक्षित होगी। ऐसा प्रतीत होता है कि राज्य सरकार के तहत तृतीय श्रेणी और चतुर्थ पदों पर आवेदन करने से स्थानीय व्यक्तियों के अलावा अन्य व्यक्तियों को अवसर नहीं देना संविधान के अनुरूप नहीं होगा। एनआईए का पीएलएफआई के खिलाफ Jharkhand समेत कई राज्यों में छापा। एनआईए ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के खिलाफ शुक्रवार को Jharkhand, बिहार, दिल्ली व मध्य प्रदेश के कुल तेईस ठिकानों पर छापा मारा। इनमें Jharkhand में उन्नीस स्थान, गुमला, रांची, खूंटी, सिमडेगा, पलामू और पश्चिमी सिंहभूम जिला में, वहीं बिहार के पटना और मध्य प्रदेश के सीधी जिला में एक एक स्थान और नई दिल्ली में दो स्थान शामिल हैं। छापेमारी के दौरान पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से करीब दो करोड़ रुपए ठगी का आरोप निवेश कुमार और सोनू उर्फ सोनू पंडित को गिरफ्तार किया गया। नई दिल्ली के दक्षिण पश्चिमी से निवेश कुमार और बिहार के पटना से रमन कुमार सोनू उर्फ सोनू पंडित को गिरफ्तार किया गया है। Jharkhand सरकार जाति आधारित जनगणना के पक्ष में। Jharkhand सरकार जाति आधारित जनगणना कराने के पक्ष में है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि इसे कौन विभाग कराएगा। फिलहाल इस बिंदु पर जानकारी के लेने की प्रक्रिया चल रही है। विधानसभा के शीतकालीन सत्र में पेश एक्शन टेकन रिपोर्ट में इस बात का उल्लेख किया गया है। राज्य में जाति आधारित जनगणना कराने से संबंधित सवाल ध्यानाकर्षण के माध्यम से सदन में लाया गया था। विधायक प्रदीप यादव ने सदन में पूछा था कि क्या राज्य सरकार जाति आधारित जनगणना कराना चाहती है या नहीं। इस सवाल के जवाब पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने आश्वासन देते हुए यह कहा था कि हम लोगों ने यह स्वीकार किया है कि जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की परीक्षा नहीं होगी ओएमआर सीट पर। राज्य में अब मैट्रिक इंटर की परीक्षा ओएमआर सीट पर नहीं होगी। परीक्षा अब केवल उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी। इस आशय के प्रस्ताव को शुक्रवार को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल बोर्ड की स्वीकृति मिल गई है। बोर्ड की बैठक जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो की अध्यक्षता में हुई। मैट्रिक इंटर में अब तक 40 अंक की परीक्षा ओएमआर सीट पर होती थी। अब परीक्षा केवल उत्तर पुस्तिका पर होगी। पूर्व में ओएमआर सीट पर व उत्तर पुस्तिका पर परीक्षा लगभग होती थी।
दोनों के लिए समय का निर्धारण भी अलग अलग किया गया था। अब इस प्रस्ताव को समाप्त कर दिया गया है। अब एक दोनों परीक्षा का समय एक साथ निर्धारित कर दिया गया है। परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। वहीं बोर्ड में लिए गए निर्णय के अनुरूप जैक द्वारा परीक्षा को लेकर जल्द ही दिशा निर्देश जारी किया जाएगा। राजभवन ने विकसित भारत दो को लेकर कॉलेजों को दिए गए टास्क। राजभवन ने झारखंड के सभी विश्वविद्यालय व कॉलेजों को विकसित भारत दो को लेकर टास्क दिए हैं। विश्वविद्यालय और कॉलेजों को outreach strategies for their participation की रूपरेखा उपलब्ध कराई गई है ताकि इसके आधार पर विश्वविद्यालय और कॉलेज कार्यक्रम का आयोजन कर सके। वहीं शिक्षकों विद्यार्थियों को आइडिया उपलब्ध कराना है जिसे नीति आयोग के पास भेजा जा सके। इसके लिए विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करने के लिए कहा गया है। राजभवन ने जागरूकता पैदा करने के लिए गेस्ट लेक्चर सहित पारंपरिक तरीका जैसे पोस्टर बैनर बनाकर कैंपस होस्टल में चिपकाने को कहा है। दसवीं जेपीएससी का रास्ता साफ। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित असैनिक संयुक्त परीक्षा के लिए संशोधित नियमावली को शुक्रवार को कैबिनेट से स्वीकृति मिल गई है। एल खियागते की अध्यक्षता में बनी कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर सिविल सेवा परीक्षा नियमावली 2021 में कई बिंदुओं पर संशोधन किया गया है। नियमावली को स्वीकृति मिलने से ग्यारहवीं सिविल सेवा परीक्षा का रास्ता साफ हो गया। संशोधित नियमावली के तहत अब सिविल सेवा परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों की आयु सीमा न्यूनतम 21 वर्ष तथा विज्ञापन वर्ष के 1 अगस्त को अधिकतम 35 वर्ष होना चाहिए। इसके अलावा प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और मेरिट लिस्ट के लिए न्यूनतम क्वालिफाइंग मार्क्स अनारक्षित के लिए 40 प्रतिशत, एस सी एस टी के लिए बत्तीस प्रतिशत, ई बी सी वन के लिए चौंतीस व ई बी सी टू के लिए छत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत, पी टी जी के लिए तीस प्रतिशत तथा ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस प्रतिशत निर्धारित की गई है। दस हजार वित्त रहित शिक्षकों व कर्मचारियों ने रखा उपवास। झारखंड में संचालित वित्त रहित शिक्षण संस्थानों में कार्यरत दस हजार से अधिक शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मियों ने विभिन्न मांगों को लेकर शुक्रवार को उपवास रखा। 18 दिसंबर को स्कूल, इंटर कॉलेज बंद रहेंगे। इंटरमीडिएट कॉलेज, हाई स्कूल, संस्कृत विद्यालय और मदरसा के शिक्षक व कर्मचारी अनुदान की राशि चार गुना करने व राजकर्मी का दर्जा देने के साथ साथ इन संस्थानों का अधिग्रहण की मांग कर रहे हैं। झारखंड वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर शिक्षा कर्मियों ने उपवास रखा। उन्होंने कहा है कि पाँच विधायकों ने शिक्षा सचिव के रवि कुमार को पत्र लिखकर कहा है कि जब विभाग ने अनुदान चौगुना कर प्रस्ताव तत्कालीन विभागीय मंत्री को भेजा था और मंत्री ने पाँच माह पूर्व प्रस्ताव पर अनुमोदन कर संचिका लौटा दिया था, तो आज तक संलेख विधि वित्त व कैबिनेट को क्यों नहीं भेजा गया है।
Cm Hemant बोले, बेटियों को उच्च शिक्षा में मिलेगी आर्थिक मदद। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को खूंटी के कचहरी मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में खूंटी वासियों को विकास योजनाओं की सौगात दी। उन्होंने चार सौ सैंतीस करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की छिहत्तर योजनाओं का शिलान्यास एवं चार सौ छह करोड़ बीस लाख रुपए की सत्ताईस योजनाओं का उद्घाटन किया। इस दौरान ग्यारह हज़ार आठ सौ इकतालीस लाभुकों के बीच अट्ठासी करोड़ चौंसठ लाख रुपए की परिसंपत्ति का वितरण भी किया। वहीं किसान क्रेडिट कार्ड से सैंतालीस सौ सैंतीस एवं मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना से पंद्रह समेत अन्य योजनाओं से लाभुकों को आच्छादित किया गया है। नेता प्रतिपक्ष ने जेएसएससी परीक्षा की डेट पर उठाए सवाल। जेएसएससी परीक्षा मामले में बीजेपी ने सरकार से हस्तक्षेप की मांग की है। यह परीक्षा पहले 17 दिसंबर को होनी थी, लेकिन अब इसे 21 और 28 जनवरी कर दिया गया। हालांकि इस डेट पर जेपीएससी की भी परीक्षा है। ऐसे में जो छात्र दोनों परीक्षाओं की तैयारी कर रहे थे, उनके सामने बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। इसके अलावा बीजेपी ने स्थानीय नीति पर भी सरकार को घेरने की कोशिश की है। बता दें, विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और भाजपा नेता अमर बाउरी ने जेएसएससी के समक्ष युवाओं के प्रदर्शन पर कहा है कि राज्य के युवाओं की पीड़ा कम होने का नाम नहीं ले रही है। इस ठंड में राज्य के युवा सड़क पर हैं और सरकार जेएसएससी जेपीएससी करके परीक्षा परीक्षा का खेल खेल रही है। विधानसभा परिसर में नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने कहा है कि जेएसएससी की परीक्षा 17 दिसंबर को निर्धारित थी, लेकिन उसे पाँच दिन पहले यह कहकर स्थगित कर दिया गया कि जिस एजेंसी को परीक्षा लेनी थी वह जवाबदेही दी गई थी, उसने संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा लेने में समर्थता जताई है। सरकारी स्कूलों के तिरपन हजार बच्चे देंगे झारखंड ओलंपियाड एग्जाम। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की प्रतिभा की पहचान करने के लिए इस साल स्टेट ओलंपियाड परीक्षा 17 से 19 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने इस परीक्षा की तिथि घोषित करते हुए इसके आयोजन को लेकर स्कूलों को एसओपी जारी कर दिया है। इस प्रतिभा खोज परीक्षा में सातवीं, आठवीं एवं नौवीं कक्षा के विद्यार्थी शामिल होंगे। बता दें, स्टेट ओलंपियाड परीक्षा पाँच विषयों अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान तथा सामान्य ज्ञान में ओएमआर सीट पर आयोजित होगी। इसमें भाग लेने के लिए कुल तिरपन हजार तीन सौ दस विद्यार्थियों ने अपना निबंधन कराया है। नीतीश कुमार की झारखंड में जनसभा 21 जनवरी को होगी। लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की झारखंड के रामगढ़ में अपने तय समय पर 21 जनवरी को ही होगी। साथ ही पीएम नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में नीतीश की रैली की नई तारीख भी जल्द जारी की जाएगी। जेडीयू की ओर से भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने शुक्रवार को यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि वाराणसी जिला प्रशासन की ओर से अनुमति देने में आनाकानी करने पर सीएम नीतीश की वाराणसी रैली को सिर्फ स्थगित किया गया है, यह कार्यक्रम रद्द नहीं हुआ है। वहीं मंत्री अशोक चौधरी ने शुक्रवार को मीडिया से बातचीत में कहा है कि झारखंड के रामगढ़ में 21 जनवरी को जेडीयू कार्यक्रम निर्धारित है।
बीएसएल सेल में 29-30 जनवरी को हड़ताल की घोषणा। केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने सेल प्रबंध के खिलाफ बीएसएल सेल में दो दिवसीय हड़ताल की घोषणा की है। यह हड़ताल 29-30 जनवरी को होगी। सेल के सभी स्टील प्लांट में हड़ताल की जाएगी। यूनियन ने 12 जनवरी को इस बाबत सेल प्रबंध को नोटिस देगी। आंदोलन की घोषणा शुक्रवार को ट्रेड यूनियन की वर्चुअल बैठक में की गई। इंटक के अध्यक्ष डॉक्टर जी संजीवा रेड्डी ने हड़ताल का आह्वान किया है। धन्यवाद।